Hello everyone, welcome back to my channel thegirlsdiary. आज की इस वीडियो में हम ये top बनाएंगे, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, और इसको आप धोती सलवार या tulip salwar या जीन्स के साथ कैरी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। इसके लिए मैंने दो तरह का फैब्रिक का इस्तेमाल किया है। एक ये डार्क पीच कलर या रेड में आप कह सकते हो, मैंने ये फैब्रिक लिया हुआ है। तो ये आधा मीटर से भी कम फैब्रिक है, बस हमें गले के डिज़ाइन के लिए चाहिए। और ये वाइट कलर में मैंने दो मीटर फैब्रिक लिया हुआ है, तो ये हौजरी का फैब्रिक है। तो देखिए पहले हम इसकी cutting स्टार्ट कर देते हैं। फ्रंट पार्ट का जो ऊपर वाला पार्ट होता है उसके लिए हम cutting शुरू करेंगे। तो देखिए इस तरीके से है ये, तो इसको मैं डबल फोल्ड कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरीके से फैब्रिक को देखिए इस तरीके से डबल फोल्ड करके रख लेने के बाद अब हम ऊपर जो top का जो ऊपर वाला पार्ट होगा उस top की हमें लेंथ कितनी रखनी है उसका निशान लगाना है। तो देखिए मैं यहाँ पे टोटल चौदह इंच रख रही हूँ, तेरह इंच मुझे तैयार चाहिए, आधा इंच ऊपर सिलाई में जाएगा और आधा इंच नीचे से सिलाई में जाएगा। तो मैं टोटल इसका फोर्टीन इंच में मैं निशान लगा दे रही हूँ इसको, देखिए इस तरीके से। तो ये निशान लगा लिया है मैंने। और उसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर मेरा तेरह इंच था जिसका आधा साढ़े छः इंच आया, साढ़े छः इंच पे निशान लगा देंगे। आर्मोल का सेवन इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से रखते हुए, देखिए हो गया। इसको मिला लेंगे और यहाँ से चेस्ट लाइन का निशान लगाएंगे। तो फोर्थ पार्ट मेरा साढ़े आठ इंच आया, टोटल चौंतीस इंच था, तो इसको भी मिला के और आर्मोल राउंड कर लेंगे। और अब कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर हमारा ट्वेंटी एट है जिसका चौथाई सात इंच आया, तो देखिए सात इंच पे निशान लगा लेंगे। एक इंच मार्जिन का ले लिया है, ऐसे ही एक इंच ऊपर की साइड भी मार्जिन का ले लेंगे और मार्जिन वाली लाइन को मिला लेंगे और फिटिंग वाली लाइन को मिला लेंगे। तो देखिए हो गया। शोल्डर यहाँ से मैं हाफ इंच डाउन कर दे रही हूँ और अब मैं ऐसी cutting कर लेती हूँ फटाफट से। तो हमने top के लिए एक पार्ट cutting कर लिया है और यहाँ पर इस तरीके से वाइट वाले को भी हम फोल्ड कर लेंगे, देखिए जिसमें हमारा top की cutting हो जाए। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे जिसमें हमारा top वाला सिर्फ पीस निकल आए। तो मैं इस तरीके से यहाँ पर रखते हुए इस top को यहाँ पर मैं रख लूँगी और इसकी भी मैं cutting कर लूँगी। देखिए ये इस तरीके से है और इसकी भी मैं cutting कर लेती हूँ फटाफट से। तो देखिए मैंने इसको कट कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। तो इसमें हमें दोनों हमने सेम, इसका आर्मोल हमने छोटा बड़ा नहीं रखा है, बिल्कुल बराबर रखा हुआ है। तो जो रेड वाला जो फैब्रिक है हमारा फ्रंट में आएगा, देखिए ये फ्रंट का है और वाइट वाला हमारे बैक में रहेगा। तो फ्रंट वाले का आर्मोल थोड़ा सा डीप होना चाहिए, तो उसको हम डीप cutting कर लेंगे और बैक वाले को अब हम ऐसे ही रहने देंगे। तो देखिए उस समय मैंने बैक आर्मोल जो है फ्रंट वाले का cutting नहीं करा था क्योंकि हमारे बैक वाले का सेम होना चाहिए। तो अब मैं आर्मोल इसकी cutting कर लेती हूँ क्योंकि हमारा ये रेड वाला फैब्रिक आगे रहेगा। और इसमें अब हम गले की cutting कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है, तो तीन इंच चौड़ाई ले रही हूँ, गहराई इसका फोर पॉइंट फाइव साढ़े चार इंच ले रही हूँ। देखिए इस तरीके से यहाँ पे, और इसको एक बॉक्स बना के इसको भी मैं राउंड शेप दे दूँगी इस तरीके से। ये देखिए हो गया। और इसकी भी मैं cutting कर लेती हूँ।
ये top का फ्रंट पार्ट था और बैक पार्ट के भी अब हम गले की cutting कर लेंगे। तो देखिए हमारा बैक पार्ट है तो इसकी भी चौड़ाई मैं तीन इंच लूँगी। यहाँ से तीन इंच ले लेंगे और इसको सीधा रखते हुए यहाँ से देखिए यहाँ से सीधा रखते हुए दो इंच में निशान लगा दे रही हूँ और इसको भी मैं राउंड करते हुए cutting कर लेती हूँ। तो ये हमारा बैक पार्ट है। तो अब हमें कोटी के लिए फैब्रिक चाहिए तो वाइट कलर का हम इसी में से देखिए और फोल्ड करते हुए कोटी के लिए cutting कर लेंगे सेम एज इट इज़ रखते हुए। तो इसको मैं डबल फोल्ड कर लेती हूँ यहाँ से। तो इसके ऊपर हम बैक वाले पार्ट को रख लेंगे, इस तरीके से सेट करके हम रख लेंगे और इसकी cutting कर लेंगे। तो इसके बैक वाले पार्ट की हमने गले की डिज़ाइन बना ली थी तो उसको हमें प्लेन रखना है बिल्कुल। देखिए इस तरीके से मैं चौक से हम स्ट्रेट निशान लगा लूँगी शोल्डर के पास से। देखिए यहाँ से हम इसको बिल्कुल इस तरीके से मिलाते हुए निशान लगा लेंगे। ये देख सकते हैं आप, हमने डिज़ाइन नहीं दिया है गले का जो था, बिल्कुल सीधा रखते हुए cutting कर लिया है। तो इसकी हमने cutting कर ली है और देखिए इसके बाद हम बैक पार्ट अलग कर देंगे और ये फ्रंट पार्ट में कोटी की तरह आएगा तो इसके गले की cutting कर लेते हैं। चौड़ाई तीन इंच लिया है, गहराई नौ इंच ले रही हूँ इसका, देखिए इस तरीके से। और यहाँ से चौड़ाई ढाई इंच ले रही हूँ, ये देखिए यहाँ से ढाई इंच ले लिया है और इसको हम मिला लेंगे। तो यहाँ से अब इसको घुमाते हुए देखिए थोड़ा थोड़ा अंदर करते हुए शेप दूंगी इस तरीके से और नीचे से हल्का हल्का इसको हम राउंड कर लेंगे। देखिए इस तरीके से नेक का डिज़ाइन ही आ गया जो देना चाह रही थी मैं, तो इस तरीके से बन गया है। ऊपर से चौड़ाई हमने तीन ली थी शोल्डर के पास से और नीचे से ढाई इंच लिया था मैंने। और अब मैं इसकी cutting कर लेती हूँ और उसके बाद इसके बीच में भी हम कट लगा देंगे इसके। देखिए इस तरीके से हो गया है और यहाँ से भी कट कर देंगे। और ये दोनों पीस का सेम एज इट इज़ ऐसे ही इसके अस्तर की cutting कर लेंगे एक और। तो इसके लिए मैं सेम एज इट इज़ अस्तर भी cutting करके निकाल लूँगी। तो इसकी मैं अस्तर भी cutting कर लेती हूँ। ये हौजरी का फैब्रिक है तो इसके लिए मैंने कॉटन का हल्का कॉटन फैब्रिक का मैंने अस्तर रखा हुआ है। देखिए इस तरीके से दोनों same as it is cutting कर लिया है मैंने। और ये हमारा बैक पार्ट है। और जो हमने रेड कलर का फैब्रिक कटा था, ये वाला काटा था, ये हमारे फ्रंट में रहेगा। ये देखिए, ये दोनों, ये रेड वाला और दोनों कोटी वाला पार्ट दोनों ही फ्रंट में रहेंगे और ये जो वाइट वाला मैंने साइड में रखा ये हमारा बैक में रहेगा। तो हमने इसके ऊपर का top वाले पार्ट की cutting तो कर ली है और अब बचा नीचे का पार्ट। देखिए इसके लिए मैंने डबल फोल्ड करके फैब्रिक को रख लिया है। ये देखिए इस तरीके से लेंथ वाइज रख लिया है मैंने। जिस तरीके से हम umbrella Frock में कपड़े को फोल्ड करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसको फोल्ड कर लूँगी। देखिए इस तरीके से हम इसको घुमाते हुए फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए कोना आ गया है, कोने पे ही हमें कमर का निशान लगाना होगा। तो इस तरीके से फोल्ड कर लिया है।
तो ये फोल्ड हो जाने के बाद हमारा जो top का जो कमर का निशान था, मैंने सात इंच लगाया था, एक इंच मार्जिन का लिया था, टोटल आठ इंच था। तो अब हमें आठ इंच का ही निशान लगाना है। तो ऊपर top पार्ट तेरह इंच तैयार था, तेरह इंच छोड़ते हुए देखिए यहाँ से हम इसको रखते हुए निशान लगाएंगे। यहाँ पे देखिए सेवन इंच आ रहा है, तो यहीं पर मैं सेवन इंच पे एक स्ट्रेट लाइन खींच देती हूँ। देखिए इस तरीके से ये सीधा लाइन हो गया। अब इसको हल्का हल्का राउंड घुमाएंगे, गोल कर देंगे और अब इसको हम नापेंगे कितना आ रहा है। तो देखिए टोटल आठ इंच आ रहा है और हमें आठ इंच ही चाहिए था। तो मैं इसको अब कटिंग कर लेती हूँ और यहाँ से टोटल लेंथ ले लेते हैं। देखिए उन्नीस इंच आ रहा है, तो मैं पूरा लेंथ ले लूँगी उन्नीस इंच। और उन्नीस इंच पे घुमाते हुए देखिए इस तरीके से हम इस पर निशान लगा लेंगे। उन्नीस इंच पे इस तरीके से घुमाते हुए पूरे में निशान लगा लूँगी। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट में रहेगा इतना लेंथ, बैक पार्ट में इसका लेंथ मैं थोड़ा बढ़ा रही हूँ, हाई और लो डिज़ाइन दे रही हूँ। तो उन्नीस इंच में मैं पाँच इंच ऐड करूँगी तो चौबीस इंच आएगा। तो ऊपर से रखते हुए चौबीस इंच में मैं निशान लगा दूँगी। देखिए यहाँ पर इस तरह से, और इसको भी हम मिला लेंगे पहले वाली लाइन से, इस तरीके से मिला लेंगे। और पहले हम बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। ये कटिंग हो गया और उसके बाद इसकी कमर वाले पार्ट की भी कटिंग कर लेते हैं। और इसका एक साइड जॉइंट है, वो साइड भी मैं कटिंग कर देती हूँ। देखिए यहाँ से इसका ये जॉइंट है तो इसको भी मैं कट कर लेती हूँ। और उसके बाद हम इसके फ्रंट वाले पार्ट और बैक वाले पार्ट का हाई लो जो हमने कटिंग का निशान लगाया उसको भी कट कर लेंगे। तो इसमें से एक पार्ट निकाल देती हूँ और इसको फोल्ड करके इसको भी हम कटिंग कर लेंगे। top और स्कर्ट की कटिंग कर लेने के बाद अब इसकी स्लीव्स की कटिंग रह गई है, तो अब हम इसके स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए कपड़े को मैंने फोर फोल्ड करके रख लिया। इसकी लंबाई सात इंच है, चौड़ाई में देखिए तीन इंच में मैं निशान लगा दे रही हूँ। और इसको हम हल्का हल्का घुमाते हुए एस शेप में डिज़ाइन दे देंगे। और उसके बाद यहाँ से बॉटम में पाँच इंच ले रही हूँ इसका, ये देखिए, और इसको हम मिला लेंगे। और अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। यहाँ देखिए लंबाई इसकी सात इंच ली हुई है मैंने। उम्मीद है आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आई होगी किस तरीके से इसका हमने निशान लगाया और कटिंग किया है। कटिंग कर लेने के बाद इसका हम आर्मोल डीप कटिंग कर देंगे। देखिए इस तरीके से रखते हुए फ्रंट वाला पार्ट डीप रहता है, इसको आधा इंच के करीब अंदर की साइड करते हैं इसको कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारे स्लीव्स का भी कंप्लीट हो गया है कटिंग। और अब हम इसकी stitching करेंगे। तो देखिए सबसे पहले मैंने कोटी वाला पार्ट ले लिया है, इसके ऊपर इसका जो अस्तर वाला पार्ट है रख दूंगी इस तरीके से। ये दोनों हमारा कोटी वाला पार्ट हो गया और इसका अस्तर वाला जो पार्ट हमने कटिंग करा था इसको इस तरीके से सेट कर लेंगे।
कोटी में डोरी लगाने के लिए मैंने इसकी डोरी की भी कटिंग कर ली है। देखिए डेढ़ डेढ़ इंच की लंबाई में मैंने कटिंग कर लिए हैं इस तरीके से। तो एक साइड में हमारे पाँच डोरी लगेंगे, फुंदे टाइप के लगेंगे। देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करके और अंदर की साइड रख लेना है और उसको हमें स्टिच करना है। देखिए पहले इसके ऊपर हमें रखना है, निशान मैं लगा लेती हूँ, एक एक इंच पे पाँच निशान लग जाएँगे हमारे। तो इसको भी मैं निशान लगा ले रही हूँ। एक एक इंच में मैंने निशान लगा दिया, डेढ़ डेढ़ इंच की मैंने डोरी कट करी। देखिए फोल्ड करके अस्तर के नीचे अंदर की साइड हमें रखते हुए इसको सिल लेना है और खुला वाला पार्ट बाहर की साइड रखना है और फोल्ड वाला पार्ट अंदर की साइड रखना है। और रखने के बाद इसको हमें पूरा गले से लेकर नीचे तक हमें इसको स्टिच कर लेना है। तो देख सकते हैं आप, मैंने गले के डिज़ाइन से लेकर जहाँ तक मैंने डोरी लगाया वहाँ तक पूरे में स्टिच कर दिया है। और उसके बाद इसमें हम छोटे छोटे कट्स लगा देते हैं पूरे में जहाँ तक हमने स्टिच करा है। देखिए इस तरीके से, ताकि जब हम इसे फोल्ड करें तो ये ईजीली फोल्ड हो जाए और कोई सिकुड़न ना आए इसके अंदर। देखिए इस तरीके से इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारा ऊपर वाले पार्ट में रहेगा और अस्तर वाला पार्ट हमारा नीचे की साइड चला जाएगा। तो इस तरीके से मैं इसको भी फोल्ड कर लेती हूँ, पलट लेती हूँ। देखिए ये हो गया है। और उसके बाद अब हमें इसके ऊपर बिल्कुल ऊपर से गले के डिज़ाइन से लेके नीचे तक हमें किनारे किनारे से इसमें पूरे में हमें एकदम अच्छे से सिलाई कर लेना ताकि इसमें और फिनिशिंग आ जाए। तो इसको भी मैं फटाफट से स्टिच कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने इसको स्टिच कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। और उसके बाद अब हमें इसके नेक की stitching करनी है। ये हमारा कोटी तैयार हो गया है। और उसके बाद जो हमने इसके नेक के लिए बनाया था फैब्रिक रेड कलर में, तो उसको अब हमें नेक इसका स्टिच करना है। तो नेक के लिए हमने तिरछी पट्टी का कपड़ा काट लेना है। तो देखिए तिरछी पट्टी के कपड़े को देखिए इस तरीके से मैंने कट कर लिया और इस तरीके से रखते हुए हमें सिल लेना है पूरे में। और ऐसे इसका बैक वाला पार्ट था जो हमारा वाइट फैब्रिक था हौजरी में, तो देखिए इसके लिए भी हमें तिरछी पट्टी चाहिए और यहाँ पर भी इस तरीके से रखते हुए स्टिच कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा जो भी पट्टी होगा उसको बाद में हम कट कर लेंगे। तो देखिए मैं इसको कट कर ले रही हूँ, मैंने इसको स्टिच कर लिया। यहाँ पर छोटे छोटे मैं नॉचेस लगा दे रही हूँ ताकि फोल्डिंग में हमें आसानी हो। ये देखिए इस तरीके से, और इसको भी हम सिलेंगे नहीं। और उसके बाद ये हमारा आ गया बैक वाला पार्ट, इसकी जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो भी कट कर लेते हैं और इसमें भी मैं छोटे छोटे नॉचेस लगा लेती हूँ ताकि इसको भी फोल्ड करने में हमें आसानी हो। कभी भी आप इस तरीके से तिरछी पट्टी लगाएं और जब आप इसको फोल्ड करके सिलें तो उसमें छोटे छोटे नॉचेस लगा लें ताकि आपको आपकी stitching में और अच्छी फिनिशिंग आ सके। तो देखिए हो गया रेडी।
और उसके बाद हमें कोटी वाला पार्ट लेना है, पहले उसे सिलना है और देन हम दोनों को साथ में मिलाकर सिलेंगे। देखिए हमारा कोटी का जो ऊपर में फैब्रिक आएगा वो है हमारा ये, और इसके ऊपर हमें कोटी को सीधा वाला पार्ट, कोटी का सीधा वाला पार्ट रखना है, हमें अस्तर वाला नहीं रखना, फ्रंट वाला पार्ट रखना है। देखिए इस तरीके से रखते हुए पहले इसे अब हमें स्टिच कर लेना है और ये जो हमने फोल्ड करना है इसकी तिरछी पट्टी जो है उसको हमें फोल्ड नहीं करना है। देखिए सीधा रखते हुए मैंने स्टिच कर दिया बिल्कुल, ये देख सकते हैं आप। और अब हमें इसके ऊपर इसका बैक पार्ट रखना है, ये देखिए इस तरीके से। और देखिए ये जो है ये चीज़ बिल्कुल सीधा रखते हुए स्टिच कर देना है, इसको भी बिल्कुल हमें सीधा मिलाते हुए स्टिच कर देना। तो शोल्डर में इसका फटाफट से अटैच कर देती हूँ, देखिए अटैच कर दिया है। और अब हमें ये देखिए इस तरीके से आ गया, फ्रंट वाले पार्ट में आ गया हमारा ये। तो अब हमें इसको फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है इस तरह से। तो इसको मैं फटाफट से सिल लेती हूँ। देखिए मैंने इसको सिल लिया है इसको, तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट और पूरा top पार्ट हमारा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया। और अब इसका नीचे वाला पार्ट देखिए खुल रहा है इस तरीके से है। तो इसको भी अब हम इसके ऊपर मिलाते हुए यहाँ से सीधी सिलाई चला लेंगे ताकि ये बिल्कुल इधर उधर ना हो। स्टिच करते समय इसका स्कर्ट जब हम जोड़ेंगे तो दिक्कत ना आए। तो बिल्कुल इसको अच्छे से सेट करके मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ। स्लीव्स में हम सिंपल सीधा पट्टी लगा रहे हैं। तो पट्टी की मैंने चौड़ाई दो इंच रखी हुई है। तो पट्टी को पहले हमें इस तरीके से रख के स्टिच कर लेना है। देखिए इस तरीके से मिलाते हुए सिल लेना है पहले, और उसके बाद फिर पलट के इसके ऊपर हमें इसके सिलाई लगा देनी है। तो मैं इसकी पट्टी और इसका बॉटम जो है top का वो स्टिच कर लेती हूँ। देखिए बॉटम मैंने इसका स्टिच कर लिया, बिल्कुल इधर उधर नहीं होगा अब ये। और देखिए स्लीव्स में मैंने ये पट्टी जॉइन कर दी है, ऐसे ही दूसरे स्लीव्स में भी जॉइन कर दी है। और अब हमें इसके स्लीव्स को अटैच कर लेना है इसके अंदर। ये देखिए इस तरीके से रखते हुए हम इसको जोड़ लेंगे, यहाँ से मिलाते हुए इस तरह से इसको मैं स्टिच कर लेती हूँ। और ऐसे ही हम इसका दूसरा स्लीव्स भी अटैच कर लेंगे और उसके बाद बच जाएगा इसके नीचे का स्कर्ट। देखिए ये अटैच हो चुका है। और अब स्कर्ट वाला पार्ट भी हमें अटैच कर लेना है। स्कर्ट वाले पार्ट में हमने हाई लो डिज़ाइन की कटिंग करी थी, तो जो शॉर्ट जो था जिसका लेंथ थोड़ा कम था उसको फ्रंट में रखना, जिसका लेंथ थोड़ा ज़्यादा था उसको बैक में रखना। तो देखिए इस तरीके से है। तो इस वाले पार्ट को हम ऊपर रखेंगे और बड़े वाले पार्ट को नीचे की साइड रखेंगे। तो देखिए इस तरीके से रखते इसको स्टिच कर लूँगी मैं। इसका बॉटम जो है वो भी हम सिल लेंगे। देखिए यहाँ से इसको हम स्टिच कर लेने के बाद जो नीचे का इसका जो बॉटम है, क्योंकि ये तिरछा कपड़ा है तो एक बार आप स्टिच करोगे फिर दोबारा फोल्ड करके दो बार स्टिच करोगे। जैसा कि आपने पहले की मेरी और वीडियोस में देखा होगा कि तिरछा फैब्रिक होता है तो आप पहले सिंगल एक बार फोल्ड करते हैं बॉटम को, फिर दोबारा फोल्ड करते हैं, तो उससे ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आती है। और उसके बाद देखिए इसमें अब हमें फिन फिटिंग का निशान लगा लेना है। तो फिटिंग का मैंने एक इंच का गैप दिया हुआ था, तो एक इंच का गैप देते हुए देखिए मैंने इसको स्टिच कर दिया है। ये देख सकते हैं आप। ये देखिए बॉटम भी मैंने इसका स्टिच कर दिया है फोल्ड करते हुए, ये देख सकते हैं।
तो हमने स्लीव्स की भी फिटिंग ले ली है, बॉटम भी फोल्ड कर लिया। देखिए एक बार मैंने फोल्ड करा था और फिर दोबारा फोल्ड करा। देखिए इस तरीके से एक बार स्टिच करा और फिर दोबारा फोल्ड करके मैंने पूरे में स्टिच करा था। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अब मैं इसको सीधा करके मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए एक इंच का मैंने मार्जिन लिया था तो एक इंच ही मैंने इसको दबाकर सिल दिया है। और अब हमने जो फ्रंट में जो कोटी में जो डिज़ाइन दिया था उसके अंदर हमने जो डोरीज लगाई थी उसके अंदर मैंने यहाँ पे एक डोरी लंबी सिलकर और इस तरीके से देखिए डिज़ाइन दे दिया है मैंने, देख सकते हैं आप। उम्मीद है आपको ये डिज़ाइन पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। बहुत ही आसान डिज़ाइन था ये और देखने में काफ़ी अच्छा लुक लगता है। इसको आप tulip salwar या धोती सलवार या जीन्स के साथ भी।